तो चलिए आज बात करते हैं refraction through prism, यानी कि prism में से अगर कोई लाइट की रे पास करेगी तो उसका refraction किस तरह से होगा और वो फाइनली किस तरह से prism से बाहर आएगी। आपने लैब के अंदर prism को ज़रूर देखा होगा और जनरली जो हमारी लैब में prism मिलता है, आप जानते हैं वो ग्लास का बना हुआ एक ट्रायंगल शेप का ऑब्जेक्ट होता है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। मैंने ये जो ट्रायंगल यहाँ बनाई है ए बी सी, ये ट्रायंगल बेसिकली prism को क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। और आप ये देखिए, यहाँ पर मैंने म्यू वन और म्यू टू दो रिफ्रैक्टिव इंडिसेस की वैल्यू लिखी है। आप ऐसा समझिए कि ये जो हमारा prism है, ये मान लीजिए ग्लास का बना हुआ है, तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू, और इस prism के बाहर चारों तरफ कौन है, एयर, तो वो एक अलग मीडियम है और उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं मान लेता हूं म्यू वन। यानी आप यहां ये बोल सकते हैं कि म्यू वन रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और म्यू टू डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। तो अब हम धीरे-धीरे इस पूरे डायग्राम को समझने की कोशिश करेंगे और इस डायग्राम में कहां कौन सा एंगल बना हुआ है और उनका नाम क्या है उसके बारे में अब हम जिक्र करेंगे। तो आप ये ध्यान से देखिए, ये जो आपको ट्रायंगल नजर आ रही है ए बी सी, जिसको मैं prism बोल रहा हूं, आप ध्यान दीजिए इसके दो फेसेस पर। एक फेस है इसका ए बी जिस पर लाइट इंसिडेंट हो रही है, और एक फेस है इसका ए सी जिससे लाइट फाइनली बाहर आ रही है। ठीक है, तो इन दोनों फेसेस के बीच में ये जो एंगल आपको दिखाई दे रहा है, जिसको आप एंगल ए भी बोल सकते हैं, इस एंगल ए को बोला जाता है एंगल ऑफ prism, यानी कि जिस फेस पर आपकी रे इंसिडेंट हो रही है और जिस फेस से फाइनली बाहर निकल रही है, उन दोनों फेसेस के बीच में जो एंगल होता है, जिसको हमने एंगल ए का नाम दिया है, वो कहलाता है एंगल ऑफ prism. यहां तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अब देखिए, ये बीसी जो है ये तो वो फेस होता है जिसके सहारे आप prism को कहां रखते हैं, किसी टेबल वगैरह के ऊपर रखते हैं।
तो अगर आप यहाँ देखें, P से लेकर के Q तक ये एक इंसिडेंट रे ऑफ लाइट है और ये एरो इसकी क्या शो करती है कि ये P से लेकर के Q की तरफ ट्रेवल कर रही है। तो आप ये देखिए, P से Q तो इस रे को कहां ट्रेवल करना है, एयर के अंदर, लेकिन जैसे ही ये Q से अंदर आएगी तो अब मीडियम क्या हो गया, बदल गया, refraction होगा, ठीक है। तो आप ऐसा आ, कह सकते हैं कि रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जब भी कोई लाइट की रे आती है तो वो कहां मुड़ती है, अपना पाथ छोड़ करके टुवर्ड्स नॉर्मल मुड़ जाती है। तो अगर आप ध्यान से देखें, Q के बाद ये जो आपको एक डॉटेड लाइन दिखाई दे रही है, इस डॉटेड लाइन का मतलब है कि आपकी इस PQ incident ray को इस डायरेक्शन में चलना चाहिए था यदि इसका refraction ना हुआ होता, लेकिन क्योंकि पॉइंट Q आपकी इस रे के लिए एक इंसिडेंट पॉइंट है तो यहां पर refraction होगा। तो उसके लिए हमने क्या किया, ये वाली जो डॉटेड लाइन आपको नजर आ रही है जिसको मैंने बेसिकली N से लेकर के E तक का नाम दिया है, आप ये मान सकते हैं कि ये NE परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है AB फेस के ऊपर। तो इंसिडेंट रे ने इस नॉर्मल के साथ ये जो एंगल बनाया इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, और इसको नाम मैंने दे दिया I one का। उसके बाद आप ये देखिएगा कि जो Q से लेकर के R तक ये रे चल रही है, तो आप ये समझ गए होंगे कि अपनी ओरिजिनल डायरेक्शन को छोड़ करके थोड़ा सा नीचे की तरफ यानी कि आपके नॉर्मल की तरफ मुड़ गई है कौन सी रे, इंसिडेंट रे। तो इसीलिए ये आप जो कह सकते हैं क्यू आर को, इसको आप बोल सकते हैं रिफ्रैक्टेड रे फोर पॉइंट क्यू। एक बार फिर से देखिए, Q के लिए पी क्यू क्या है, इंसिडेंट रे है, और क्यू आर क्या है, पॉइंट Q के लिए एक रिफ्रैक्टेड रे है। तो क्यू आर जो आपकी रे है उसने इस नॉर्मल के साथ ये जो एंगल बनाया इसको मैंने बोल दिया आर वन, और आप समझ गए होंगे कि ये क्या है, angle of refraction at point Q। तो I one are one आप यहां देखिए मैंने लिख दिए हैं, I one को लिख दिया है angle of incidence point Q के लिए, और जो ये आर वन है इसको मैंने लिख दिया है angle of refraction at point Q। उसके बाद अच्छा एक बात और मैं यहां आपको बता दूं, शायद आपको ऐसा लग रहा होगा कि Q से लेकर के R तक जो ये रिफ्रैक्टेड रे चल रही है, ये जैसे आपको लग रहा होगा कि BC के पैरेलल है, ये पैरेलल हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये पैरेलल है, लेकिन ये पैरेलल कब होगी इसको हम थोड़ा सा इसी वीडियो के अंदर आने वाले टाइम के अंदर इसका जिक्र करेंगे।
तो फिलहाल आप ये मानिए कि ये क्यू आर जो रे है चलती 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 ये एरो आपको नजर आ रहा होगा, कहां गिर गई, पॉइंट आर पर गिर गई। तो अब आप ये कह सकते हैं कि पॉइंट आर के लिए ये क्यू आर क्या है, इंसिडेंट रे है। देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, जिस पॉइंट पर रे आकर गिरती है उस पॉइंट के लिए तो रे क्या होती है, इंसिडेंट रे ही होती है ना। तो भले ही पॉइंट क्यू के लिए ये Q R ray refracted ray है, लेकिन पॉइंट आर के लिए आपकी क्यू आर रे कैसी है, इंसिडेंट रे है। और जब आप इस एसी फेस पर पॉइंट आर पर ये नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, जिसको मैंने नाम दिया है ई से लेकर के एम तक का, ठीक है, ये डॉटेड लाइन आपको नजर आ रही होगी, ये डॉटेड लाइन ई एम क्या है, एसी फेस के ऊपर परपेंडिकुलर है, यानी कि नॉर्मल जो है वो ड्रॉ किया गया है। तो देखिए क्यू आर रे ने इस नॉर्मल के साथ ये जो are to angle बनाया, तो पॉइंट आर के लिए तो ये are to angle किसका काम करेगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस का। इसीलिए मैंने यहां पर लिखा है R two is the angle of incidence at R, जबकि आर वन क्या था, angle of refraction at Q. ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अच्छा, फिर देखिए क्यू से लेकर के आर के बाद आपको एक ये डॉटेड लाइन और नजर आ रही होगी, जिसके ऊपर फिलहाल आपको पेन की निब दिखाई दे रही है। इसका मतलब भी आप समझ गए होंगे कि क्योंकि क्यू से आर तक रे चल रही है तो वो तो चल रही है ग्लास के अंदर, लेकिन जब वो बाहर निकलेगी तो नेचुरली वो एयर में आएगी, तो आएगी एयर में तो उसका refraction होगा। तो क्या होगा, अब डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में अगर कोई रे आ रही है तो वो कहां मुड़ती है, आप जानते हैं अवे फ्रॉम नॉर्मल मुड़ती है। इसीलिए आपकी ये क्यू आर रे इस डॉटेड रास्ते को छोड़ करके थोड़ा सा नीचे की तरफ मुड़ गई है। क्यों? क्योंकि इस वाले नॉर्मल से दूर जाना था इसको, तो इसीलिए आर के बाद इसने कौन सा पाथ फॉलो किया, आर से लेकर के एस तक, यानी कि आर एस रे जो है आपकी वो पॉइंट आर के लिए क्या कहलाती है, रिफ्रैक्टेड रे कहलाती है। एक बार फिर से देखें, जो क्यू आर रे है वो पॉइंट आर के लिए इंसिडेंट रे है, लेकिन आर एस रे जो है वो पॉइंट आर के लिए कैसी है, रिफ्रैक्टेड रे है। लेकिन कई बार जो बुक्स हैं वो क्या करती हैं, इस आर एस रे को एमरजेंट रे बोल देती हैं, यानी कि वो रे जो फाइनली एमर्ज आउट होकर के बाहर prism से निकल रही है। देखिए यहां पर आपको नजर आ रहा होगा कि ये रे कुछ पहले P से Q ऐसे चली थी, फिर Q से R ऐसे चली थी, फिर R से S ऐसे चली थी। तो आपके पूरे prism के लिए अगर हम देखें तो PQ तो एक इंसिडेंट रे है और RS एक एमरजेंट रे है, क्योंकि RS finally prism से कहां निकल रही है, बाहर निकल रही है। हाँ, ये तो आप समझ ही रहे हैं कि ये RS यही वाली रे है जो refraction की वजह से यूं चलती चलती ऐसे मुड़ गई, फिर यूं चलती चलती ऐसे मुड़ गई, ठीक है। तो ये इंसिडेंट रे है और ये आपकी कौन सी रे है, एमरजेंट रे है। हालांकि पॉइंट आर के हिसाब से आप इसको रिफ्रैक्टेड रे भी बोल सकते हैं, लेकिन बुक्स में कई बार इस आर एस रे को, अ, एमरजेंट रे बोलते हैं, और इसीलिए जो ये आपकी, अ, एमरजेंट रे ने नॉर्मल के साथ यहां रेयरर मीडियम में ये जो एंगल बनाया है, इसीलिए इसको बोलते हैं एंगल ऑफ एमरजेंस। हालांकि आप अगर पॉइंट आर के हिसाब से देखें तो are to यहां एंगल ऑफ इंसिडेंस है और आई टू ये जो है ये यहां एंगल ऑफ refraction के, अ, बराबर है, एंगल ऑफ refraction का काम कर रहा है। लेकिन आप इसको अगर रिफ्रैक्टेड रे बोलेंगे तो आई टू को आप एंगल ऑफ refraction भी बोल सकते हैं पॉइंट आर के लिए, लेकिन अगर आप इसको एमरजेंट रे बोलेंगे तो आई टू को आप क्या बोल सकते हैं, एंगल ऑफ एमरजेंस, कि भाई किस एंगल पर आपकी एमरजेंट रे बाहर एमर्ज आउट होकर के निकल रही है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो देखिए I one I to क्या है, आर वन are to क्या है, ये यहां पर मैंने लिख दिया है I one I two R one R two. ये बात आपको समझ में आ गई होगी। ए के बारे में भी हम जो है जिक्र कर चुके हैं। अब बात आती है कि ये डेल्टा क्या है। ये जो सिंबल आपको नजर आ रहा है इसको डेल्टा बोला जाता है। तो देखते हैं कि डेल्टा होता क्या है। आप ध्यान से देखिएगा, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि prism के ऊपर कौन सी रे गिरी थी और उसकी डायरेक्शन कौन सी है, तो आप कहेंगे कि जी पी क्यू रे गिरी थी और ये वाली जो है डॉटेड लाइन ये उसकी क्या है, डायरेक्शन है। और अगर मैं ये पूछूं कि फाइनली कौन सी रे एमर्ज आउट होकर के बाहर निकल रही है और उसकी डायरेक्शन क्या है, तो आप कहेंगे कि ये आर एस आपकी फाइनल एमरजेंट रे है और ये उसकी क्या है, डायरेक्शन। तो अगर आपसे कोई पूछे कि इन दोनों रेज की डायरेक्शन के बीच में क्या एंगल है, यानी कि इंसिडेंट रे की डायरेक्शन और एमरजेंट रे की जो डायरेक्शन है उनके बीच में क्या एंगल है, उसको बोला जाता है जी एंगल ऑफ डिविएशन। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो रे हमारी इंसिडेंट हुई थी उसने इस रास्ते को छोड़ के फाइनली इस रास्ते पे जो था वो चल पड़ी, और हम ये कह सकते हैं कि डेल्टा एंगल से उसने अपना पाथ या अपनी डायरेक्शन को क्या कर लिया, चेंज कर लिया। तो जितने एंगल से आपकी इंसिडेंट रे ने अपना रास्ता चेंज करके फाइनली एमरजेंट रे का रास्ता चुना है, तो उन दोनों रास्तों के बीच में, उन दोनों डायरेक्शंस के बीच में जो एंगल होता है उसको बोलते हैं एंगल ऑफ डिविएशन, और डिनोट किससे करते हैं? डेल्टा से। और नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि डेविएट यानी कि भटक गई है वो, और कितने एंगल से भटकी है, that is called angle of deviation. भाई आप ये देखिए ना, अगर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पेन से समझाने की कोशिश करूँ कि आपकी रे इस डायरेक्शन पे थी, लेकिन वो भटक के भटक के भटक के भटक के और इस डायरेक्शन में चली गई, तो कितने एंगल से वो भटकी है, that angle is called angle of deviation. ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये जो मेरे पास जगह कम थी, मैंने इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पर ये कोशिश की है बाउंड्री बनाने की, ताकि सब चीजें, अ, बावजूद इसके कि यहाँ पर भीड़ है, आपको थोड़ा सा अलग-अलग हर चीज नजर आ जाए। तो ये जो आपको बाउंड्री के अंदर चीजें नजर आ रही हैं, ये हर चीज मैंने यहाँ एक्सप्लेन कर दी है कि इस पॉइंट पर क्या हो रहा है, इस पॉइंट पर क्या हो रहा है, ये चीज क्या है, ये चीज क्या है, डेल्टा क्या है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये बातें आपको सारी समझ में आ गई होंगी। एक चीज यहाँ पर जो है मैंने, अ, लिखी है, हालाँकि इसका जिक्र यहाँ आएगा बाद में, लेकिन चलो लिखी है तो अभी जिक्र इसका कर लेते हैं। आप जानते हैं अगर एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को दूसरे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के, अ, साथ डिवाइड कर दिया जाए, यानी कि रेशो ली जाए, तो इसका मतलब यह होता है कि आप दोनों रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस को कंपेयर कर रहे हैं। इसलिए दो रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस के कंपैरिजन से जो नया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बनता है उसको हम बोलते हैं रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और वो जो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो ऊपर वाले मीडियम का होता है नीचे वाले के रिस्पेक्ट में। तो अगर आप यहाँ देखें, ऊपर आपने डेंसर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रखा है और नीचे आपने रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रखा है, इसीलिए mu two by mu one, जिसको मैं म्यू बोल रहा हूँ, वो बेसिकली क्या है, relative refractive index of the denser medium with respect to rarer medium. तो यहाँ पर जगह कम थी इसलिए डेंसर की जगह मैंने डी लिख दिया और रेयरर की जगह मैंने आर लिख दिया। तो ये चीज भी आपको समझ में आ गई होगी। अब आप एक चीज ध्यान से देखिएगा कि ये जो आपने एन ई नॉर्मल ड्रॉ किया है पहले फेस पर और ये जो आपने ई एम नॉर्मल ड्रॉ किया है दूसरे फेस पर, दोनों नॉर्मल यहाँ आपस में कट कर रहे हैं और इसी पॉइंट का नाम क्या रखा गया है, पॉइंट ई रखा गया है। और एक चीज ध्यान से देखिएगा कि आपकी इंसिडेंट रे की जो ओरिजिनल डायरेक्शन है और एमरजेंट रे की जो फाइनल डायरेक्शन है, तो हमने क्या किया, फाइनल डायरेक्शन से पीछे बढ़ाते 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 यहाँ इसको कट करवा दिया, यानी कि जो ओरिजिनल डायरेक्शन थी और जो फाइनल डायरेक्शन थी वो दोनों डायरेक्शन यहाँ डी पर कट कर रही हैं। तो बेसिकली आपकी इनिशियल डायरेक्शन और आपकी एमरजेंट रे वाली जो, जो डायरेक्शन है उनके बीच के एंगल को हमने क्या बोला है, एंगल ऑफ डेविएशन। तो ये जो यहाँ आपको छोटा सा एंगल नजर आ रहा है ये भी डेल्टा है, यहाँ पर थोड़ी जगह कम थी इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको बाहर की तरफ लिख दिया है यहाँ पर डेल्टा। तो ये चीज मुझे उम्मीद है कि आपको बड़े आराम से समझ में आ गई होगी। और अब हम थोड़ा सा एक मैथमेटिकल जो हमारा ट्रीटमेंट है इस टॉपिक का उसकी तरफ चलते हैं। एक चीज यहां पर आप देखिएगा कि इस थोड़े से मैथमेटिक्स के बाद हम एक बड़ा इंपॉर्टेंट formula derive करेंगे जिसको हम बोलते हैं prism formula, और हम ये भी देखेंगे कि उस फॉर्मूले का जो सिग्निफिकेंस है वो क्या है। अब ध्यान से देखिएगा, जो मैथमेटिक्स है वो बेहद आसान है, लेकिन ध्यान देने की जरूरत आपको पड़ेगी। देखिए मैंने यहां पर यह लिखा है कि जो ट्रायंगल है Q E R, Q E R, तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ट्रायंगल है कौन सी। ये देखिए, ये क्यू है, ये ई है और ये आर है। तो ये वाली ट्रायंगल की मैं बात कर रहा हूं। इसमें तीन एंगल है, आर वन, are to और ये एंगल ई। तो एक ट्रायंगल के अंदर क्योंकि तीनों जो कोण होते हैं, तीनों एंगल जो होते हैं, उनका सम कितना होता है आप जानते हैं, 180 डिग्री। तो इसलिए R one plus R two plus E angle, ठीक है, तो R one plus R two plus E angle किसके बराबर हो गया, 180 डिग्री के बराबर। इसको मैंने बोल दिया इक्वेशन नंबर 1। उसके बाद जो क्वाड्रिलेटरल है ए क्यू ई आर, कौन सी है ये, ए क्यू ई आर। आप जानते हैं क्वाड्रिलेटरल के अंदर जो एंगल होते हैं उनका सम कितना होता है, 360 डिग्री के बराबर होता है। और आप ये देखिए क्वाड्रिलेटरल के अंदर एक तो ये ए एंगल है, एक ये ई एंगल है, ये बात समझ में आ गई आपको। और दो एंगल यहां 90 डिग्री के हैं। क्यों है 90 डिग्री के? क्योंकि एन ई भी क्या है, परपेंडिकुलर है, और एम ई भी क्या है, परपेंडिकुलर है। तो आप ये देखिएगा कि इस परपेंडिकुलर ने इस क्यू ए लाइन के साथ ये एंगल 90 बनाया है और इस ई एम परपेंडिकुलर ने इस आर ए लाइन के साथ ये एंगल पूरा कितना बनाया है, 90। तो 90 प्लस 90 प्लस ई प्लस ए, ये चीज किसके बराबर होनी चाहिए, 360 डिग्री के बराबर। तो देखो ए और ई तो आपको नजर आ रहे हैं, ये ए क्यू ई कौन सा एंगल है, ए से क्यू और क्यू से ई का, ठीक है। और एक एंगल कौन सा है, ए आर ई, ए से आर और आर से ई का। ये दोनों तो आप समझ रहे होंगे 90 90 के एंगल हैं, इसीलिए मैंने इसके नीचे भी 90 लिख दिया, इसके नीचे भी 90 लिख दिया। तो 90 प्लस 90 हो गया 180, वो 180 यहां जाकर के सबट्रैक्ट हो जाएगा, तो ए प्लस ई आपके पास बचेगा 180 डिग्री। ये बड़ा आराम से आप मैथमेटिक्स से समझ सकते हैं, मुझे उम्मीद आपको समझ में आ रही होगी बात ये। तो इक्वेशन वन ने हमें ये कुछ बोला, इक्वेशन टू ने हमें ये कुछ बोला। अब देखो, आप एक चीज यहाँ ध्यान से देख सकते हैं, अगर आप दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करें, यहाँ पर ई के साथ दो चीजें जुड़ रही हैं तब जाकर के 180 बन रहा है, और यहाँ ई के साथ एक चीज जुड़ रही है तब जाकर के 180 बन रहा है। और आप यहाँ समझ रहे होंगे, इसका मतलब मैं इक्वेशन वन और टू को अगर कंपेयर करूँ तो मैं बोल सकता हूँ कि ए जो है वो किसके बराबर होगा, R one plus R two के बराबर होगा। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया कि फ्रॉम वन एंड टू ए किसके बराबर होगा, angle R one plus angle R two, और इस इक्वेशन को मैंने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर थ्री। तो मुझे उम्मीद है ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो ये आपको इक्वेशन मिल जाएगी। अब एक चीज हम और देखते हैं, देखिए ध्यान से, अगर आप इस लाइन पर ध्यान दें, angle D Q R, angle D Q R कौन सा है, पहले तो यहाँ देखो डी, ये है डी, ये है क्यू, ये है आर। तो इसका मतलब है डी क्यू आर का मतलब है ये ऊपर वाला एंगल जो आर वन से ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, जिसके ऊपर मैंने कोई नाम नहीं लिखा, सिर्फ यहाँ रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है, ये वाला एंगल, ठीक है ना, डी से लेकर के क्यू और क्यू से लेकर के आर, ये एंगल, और फिर डी आर क्यू यानी कि ए, ये वाला एंगल जो are to के ऊपर आपको नजर आ रहा होगा, डी आर क्यू, यहाँ पर देखिए डी आर क्यू। तो दोनों का सम डेल्टा के बराबर रखा गया है। ऐसा क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि अगर मैं डी क्यू आर ट्रायंगल की बात करूँ तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल तो दो इंटरनल एंगल हैं, और इनके लिए ये वाला जो एंगल है जो कि डी पर बना हुआ है, जो कि बेसिकली डेल्टा है, ये डेल्टा किसका काम करेगा, इन दोनों के लिए एक्सटर्नल एंगल का काम करेगा। और हमने पढ़ा हुआ है कि ट्रायंगल के दो इंटरनल एंगल का सम एक्सटर्नल एंगल के बराबर होता है, इसीलिए D Q R plus D R Q किसके बराबर होगा, डेल्टा के। तो यहाँ पर ही हमने लिख दिया। अब देखो डी क्यू आर की वैल्यू क्या है, ये जो है आपका डी क्यू आर ये वाला। तो अब देखो अगर इतना ये एंगल I one है तो ये वाला एंगल भी तो I one होना चाहिए। अब I one में से आप आर वन घटा दो तो इसका मतलब ऊपर वाला एंगल कितना बचेगा, I one minus R one. इसीलिए मैंने इसकी जगह लिख दिया I one minus R one. Similarly अगर ये आई टू है तो पीछे ये पूरा एंगल आई टू होना चाहिए था, तो आई टू में से अगर आप are to घटा देंगे तो ये वाला एंगल बचेगा, तो I two minus R two ये एंगल है आपका डी आर क्यू, तो डी आर क्यू की जगह I two minus R two मैंने पुट कर दिया, और ये चीज किसके बराबर आ गई आपकी, डेल्टा के बराबर आ गई। तो इन दोनों का सम था डेल्टा के बराबर, इसकी वैल्यू ऐसे रख दी, इसकी वैल्यू ऐसे रख दी, और इन दोनों का सम आपका किसके बराबर आ गया, डेल्टा के बराबर। उसके बाद आप देखिएगा, I one और आई टू को तो मैंने इकट्ठा रख लिया और माइनस के आर वन और माइनस के are to से माइनस कॉमन ले गए, उनको मैंने इकट्ठा रख लिया। क्यों? क्योंकि हमने अभी ऊपर पढ़ा था कि R one plus R two A के बराबर है, तो यहां पर मैं R one plus R two की वैल्यू ए पुट कर दूंगा और वो माइनस ए यहां जाकर के प्लस हो जाएगा और मेरे पास इक्वेशन चार आ जाएगी कि I one plus I two है किसके बराबर, डेल्टा प्लस ए के बराबर, यानी कि angle of incidence plus angle of emergence is equal to angle of deviation plus angle of prism. तो यहां तक की बात आपको समझ में आ गई होगी। उसके बाद हम जो पॉइंट Q है उस पर स्नेल्स लॉ अप्लाई करते हैं। हम Q पर भी स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे और पॉइंट R पर भी स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे। और स्नेल्स लॉ आप जानते हैं होता क्या है। देखिए, अगर मैं पॉइंट Q की बात करूं तो इस एंगल के साइन को मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा म्यू वन से और इस एंगल के साइन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा म्यू टू से, और दोनों को मुझे बराबर पुट करना पड़ेगा। तो जब आप ऐसा करेंगे तो देखिए म्यू वन को मल्टीप्लाई कर दिया साइन I one से, म्यू वन को मल्टीप्लाई कर दिया साइन I one से, और म्यू टू को मल्टीप्लाई कर दिया साइन आर वन से। ठीक है, ये दोनों बराबर होते हैं। स्नेल ने ऐसा बोला था कि जिस मीडियम में जो एंगल बन रहा हो उसका साइन उसी मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से मल्टीप्लाई करना है, और ये इंसिडेंस और जो refraction के एंगल होते हैं उनके लिए लागू होता है। तो ये बड़ा आसान है, आप कर सकते हैं इसको। तो इस इक्वेशन से हमें मिल गया ये, मैंने साइन आर वन को क्या किया, उठा करके साइन I one के नीचे में ले आया, तो नेचुरली म्यू वन कहां आ जाएगा, म्यू टू के नीचे। और देखिए mu two by mu one हमने यहां बात की थी, म्यू के बराबर है relative refractive index of the denser medium with respect to rarer medium. तो आपने इस इक्वेशन से बेसिकली ये चीज derive कर ली। और अगर हम अब ये मान लें कि ये I one और आर वन स्मॉल हैं, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस भी स्मॉल है क्यू पर और एंगल ऑफ refraction भी स्मॉल है, तो स्मॉल एंगल्स के लिए क्या होता है, साइन थीटा, क्योंकि अप्रोक्सीमेटली थीटा के बराबर होता है, इसीलिए साइन I one approximately किसके बराबर हो जाएगा, I one के बराबर, और साइन आर वन किसके बराबर हो जाएगा, अप्रोक्सीमेटली आर वन के बराबर। तो जो आपका म्यू है वो बेसिकली पहले sine I one by sine R one के बराबर था, तो क्योंकि यहां पर हम I one और आर वन लिख सकते हैं तो म्यू आपका इसके बराबर आ गया, और यहां से अगर आप I one की वैल्यू निकालेंगे तो वो आ गई म्यू इंटू आर वन। इसको मैंने बोल दिया इक्वेशन नंबर पांच। किया क्या है, पॉइंट क्यू पर स्नेल्स लॉ लगाया है। स्नेल्स लॉ लगाने के बाद मैंने कहा कि I one और आर वन को आप स्मॉल मान लीजिए, तो स्मॉल मानने के बाद हमारे सिर्फ साइन साइन हट जाते हैं, केवल एंगल ही बच जाते हैं, और वहां से मैंने म्यू की टर्म्स में निकाल लिया किसको, I one को, और उसको मैंने बोल दिया इक्वेशन नंबर पांच।
सिमिलर काम आप करेंगे कहां, आर पॉइंट के लिए। तो यहां पर आपको साइन आर टू को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा म्यू टू से और उसको किसके बराबर रखना पड़ेगा, mu one into sine I two के बराबर रखना पड़ेगा। ये चीज मैंने यहां पर लिख दी है। और इसी चीज से फिर से जैसे यहां पर भी हमारा mu two by mu one था तो यहां पर भी mu two by mu one ही रखेंगे ताकि उसको म्यू के बराबर रखा जा सके। और फिर से हम यहां are to और आई टू को स्मॉल मानेंगे और जैसे आपने पहले I one को म्यू की टर्म में निकाला था, यहां आप आई टू को म्यू की टर्म में निकाल लें और आप यहां देख सकते हैं कि आई टू आप, आपका जो आ गया वो आ गया म्यू इंटू are to के बराबर। तो ऊपर वाली इक्वेशन को नंबर पांच बोला था, नीचे वाली इक्वेशन को हमने क्या बोल दिया, नंबर छह बोल दिया। ठीक है, तो पांच और छह कैसे आई हैं, Q और R पर स्नेल्स लॉ लगा करके और इन दोनों एंगल्स को और इन दोनों एंगल्स को स्मॉल कंसीडर करने के बाद आई हैं। अब हमने क्या करना है, देखिए ये जो आपका पांचवी इक्वेशन से I one की वैल्यू और छठी इक्वेशन से आई टू की वैल्यू है, ये यहां इक्वेशन नंबर चार में रख देनी है। तो I one की जगह रख दीजिए म्यू आर वन, ये रखा गया। आई टू की जगह रख दीजिए म्यू आर टू, ये रखा गया। और ये चीज किसके बराबर है, angle of deviation plus angle of prism. तो यहां से आ जाएगा म्यू कॉमन, तो म्यू कॉमन आ जाएगा तो अंदर बचेगा R one plus R two, लेकिन क्योंकि R one plus R two A के बराबर है तो उसको मैंने ए पुट कर दिया और वो चीज किसके बराबर आ गई, डेल्टा प्लस ए के बराबर। तो यहां से आप देखिएगा कि मैं क्या करता हूं कि ए को और म्यू ए को एक तरफ रखता हूं और डेल्टा को एक तरफ रखता हूं, तो मेरे पास लास्ट में जो सेवंथ इक्वेशन है वो ये आ जाएगी कि delta is equal to A bracket शुरू म्यू माइनस वन ब्रैकेट बंद। तो ये जो सातवीं इक्वेशन है ये मेरे पास अब फाइनली आ गई है। और ये सातवीं इक्वेशन क्या आपको दे रही है, ये जो आपका एंगल ऑफ prism है और जो एंगल ऑफ डेविएशन है और जो ये म्यू है, म्यू का मतलब बेसिकली क्या है यहां पर, म्यू का मतलब है relative refractive index of the denser medium with respect to rarer medium. इन तीनों के बीच में आपको एक मैथमेटिकल रिलेशन जो है वो मिल जाता है। तो चलिए अब हम थोड़ा सा इस रिलेशन को आगे एक्सप्लेन करते हैं कि ये जो रिलेशन हमने अभी पीछे पढ़ा ये हम किस लिए यूज करते हैं, ताकि हम एंगल ऑफ डेविएशन फाइंड कर सकें। देखिए सीधी सी बात है, अगर आपको ए और म्यू की वैल्यू पता हो तो आप क्या कर सकते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन निकाल सकते हैं। मान लीजिए एक क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आता है कि आपको कहा जाएगा कि किसी prism के लिए एंगल ऑफ prism इतना है, यानी कि आपको वैल्यू दी जाएगी।
और आपको जो ये म्यू है, यानी कि relative refractive index of the denser medium with respect to rarer medium, ठीक है। तो अगर ये भी आपको दिया गया हो तो दोनों की वैल्यू रख के आप ये पता कर सकते हैं कि उस prism पर जो रे गिरेगी वो रे बेसिकली कितना डेविएशन सफर करेगी, यानी कि उस रे के लिए एंगल ऑफ डेविएशन कितना होगा। बस ध्यान आपने ये रखना है कि हमने ये जो इक्वेशन यूज करनी है ये तब यूज करनी है जब ए की वैल्यू 10 से कम हो या 10 के बराबर हो। यानी मेरा मतलब कहने का यह है कि अगर आपके पास एक ऐसा prism है जिसके लिए एंगल ऑफ prism एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री इस तरह से, या मैक्सिमम 10 डिग्री, अप टू 10 डिग्री मैंने यहां पर लिखा है, तो उस prism के लिए आपको ये जो है इक्वेशन यूज करनी है और यहां से आप डेल्टा की वैल्यू क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ऐसे prism को बोला जाता है थिन prism. आप खुद थोड़ा सा अगर सोच करके देखें, अगर आपके prism के इंसिडेंट फेस और एमरजेंट फेस के बीच में 10 डिग्री या उससे कम एंगल है तो नेचुरली बहुत ही पतला सा prism होगा, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, थिन prism बोला जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि ये formula सिर्फ किसके लिए लागू होता है, एक थिन prism के लिए लागू होता है, यानी कि ऐसे prism के लिए जिसमें एंगल ऑफ prism या तो 10 डिग्री के बराबर हो या 10 डिग्री से छोटा हो, 10 डिग्री से ज्यादा ना हो किसी भी केस में। तो वहां अगर आपको एंगल ऑफ डेविएशन मेजर करना है तो आप ये formula यूज कर सकते हैं। फिर सवाल उठता है कि अगर कोई ऐसा prism हो जिसके लिए एंगल ऑफ prism 10 डिग्री से ज्यादा हो, तब क्या इक्वेशन यूज की जाए ताकि हम एंगल ऑफ डेविएशन निकाल सकें। तो आप ये देखिएगा कि पिछली स्लाइड में जो मैंने आपको इक्वेशन नंबर 4 निकाल करके दिखाई थी, ये वाली, फिर आप इस इक्वेशन का यूज करेंगे, यानी कि I one plus I two minus A, इन तीनों की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, तब जाकर के आपका डेल्टा आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अब हम चलते हैं एक अलग ग्राफ की तरफ इस टॉपिक से हट करके, और वो ग्राफ है आपका किसके किस भी, किसके किसके बीच में, डेल्टा और आई वन के बीच में। ये बड़ा इंपॉर्टेंट ग्राफ है, यहां से हम prism फॉर्मूले की तरफ, उसके डेरिवेशन की तरफ बेसिकली अपना रुख कर रहे हैं। तो ये डेल्टा क्या है आप समझ गए हैं, ये डेल्टा है एंगल ऑफ डेविएशन। और आई वन क्या था आपको ध्यान होगा, आई वन मैंने पॉइंट क्यू पर एंगल ऑफ इंसिडेंस को I one का नाम दिया था। तो बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि जो हमारे prism पर कोई रे इंसिडेंट होती है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ डेविएशन के बीच में ये आपको क्या नजर आ रहा है, एक ग्राफ नजर आ रहा है। अब आप सोचेंगे कि ये ग्राफ आया कैसे। देखिए प्रैक्टिकली अगर आप इस ग्राफ को देखना चाहते हैं तो लैब में आपको एक एक्सपेरिमेंट जो है वो कैरी आउट करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको पता चलेगा कि इस तरह का जो ग्राफ है वो क्यों आता है। देखिए, हम बेसिकली करते क्या है, मैं आपको थोड़ा सा पिछले पेज पर एक बार ले चलता हूं, आप ये देखिएगा ध्यान से यहां। तो ये जो आपकी इंसिडेंट रे है, ठीक है, तो ये जो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस है इसको आपको वेरी करना होता है। वेरी का मतलब कभी इसको कम कर दो, कभी इसको ज्यादा कर दो, ठीक है। आप अगर रे को यूं इंसिडेंट करवाएंगे तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कम है, और जैसे जैसे रे को थोड़ा सा ऐसे इंसिडेंट करवाएंगे तो एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। यानी कि आपको कम से कम चार पांच छह बार जो है वो रे को इंसिडेंट करवाना पड़ेगा अलग अलग एंगल ऑफ इंसिडेंस पर। और आपको क्या करना पड़ेगा, मेजर करना पड़ेगा कि किस एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए एंगल ऑफ डेविएशन की क्या वैल्यू आई थी। यानी कि मान लीजिए पहली बार आपने रे को यूं डाल दिया तो आप I one major करेंगे और डेल्टा मेजर करेंगे। दूसरी बार आप I one को चेंज करेंगे तो डेल्टा को फिर आप जो है मेजर करेंगे। तो इस तरह से आप एक टेबल बना लेंगे कि कितने I one के लिए कितना डेल्टा जो है वो आ रहा है। और आप ये देखिएगा कि जब आप उन दोनों वैल्यूज जो आपके पास आएंगी उनसे जब आप एक ग्राफ प्लॉट करेंगे तो वो ग्राफ कुछ इसी तरह का आएगा। और ये ग्राफ बताता क्या है, आप अगर ध्यान से देखें, मैंने एक्स एक्सिस पर लिया है एंगल ऑफ इंसिडेंस यानी कि I one, और वाई एक्सिस पर मैंने लिया है डेल्टा यानी कि एंगल ऑफ डेविएशन। तो आप ध्यान से देखिएगा, ये ग्राफ पहले नीचे की तरफ आ रहा है फिर ऊपर की तरफ जा रहा है, एक कटोरा टाइप आप इसको बोल सकते हैं। तो हम ऐसा कहेंगे कि देखिए इस पॉइंट से जब आप परपेंडिकुलर डालेंगे तो I one की वैल्यू कम है, फिर अगला पॉइंट से अगर आप यहां कोई पॉइंट लें और फिर परपेंडिकुलर डालें तो I one की वैल्यू बढ़ चुकी है, फिर बढ़ चुकी है, फिर बढ़ चुकी है। तो यानी कि बेसिकली जब आप यूं नीचे आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस आप क्या कर रहे हैं, लगातार बढ़ाते जा रहे हैं। और इससे क्या हुआ, आप ये देखिएगा कि इस पॉइंट पर डेल्टा की वैल्यू इतनी है, इस पॉइंट पर इतनी है, इस पॉइंट पर इतनी है और इस पॉइंट पर इतनी है। तो कुल मिलाकर के इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट के बारे में मैं ये बोल सकता हूं कि जैसे जैसे एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ रहा है वैसे वैसे एंगल ऑफ डेविएशन क्या हो रहा है, कम। लेकिन इस पॉइंट के बाद आप ये देखिएगा कि अगर आप और दो तीन पॉइंट यहां लेकर के देखें तो आप देखेंगे कि जैसे जैसे अब आप एंगल ऑफ इंसिडेंस को और ज्यादा बढ़ाएंगे तो अब एंगल ऑफ डेविएशन क्या करने लग जाएगा, इंक्रीज करने लग जाएगा। यानी कि देखिए एंगल ऑफ इंसिडेंस को तो हम लगातार क्या कर रहे हैं, इंक्रीज ही कर रहे हैं। इसका मतलब है शुरू में मान लीजिए आपने 30 डिग्री पे रे डाल दी, फिर 35 पे डाल दी, फिर 40 पे डाल दी, फिर 45 पे डाल दी, फिर 50 पे डाल दी, इस तरह। तो I one जो है एंगल ऑफ इंसिडेंस, उसको तो हम क्या कर रहे हैं, इंक्रीज ही कर रहे हैं। लेकिन हमने क्या देखा कि शुरू में जब एंगल ऑफ इंसिडेंस इंक्रीज हो रहा था तो आपका जो डेविएशन एंगल था वो डिक्रीज हो रहा था, लेकिन जब उसने डिक्रीज होते होते एक मिनिमम वैल्यू एक्वायर कर ली, उसके बाद आप ये देखिए फिर से वो इंक्रीज होना शुरू हो गया। तो आपको सच में ऐसी वैल्यू एक्सपेरिमेंट के ड्यूरिंग मिलेंगी कि जैसे जैसे आप I one को बढ़ाएँगे तो शुरू में तो आपको डेल्टा कम होता हुआ लगेगा और फिर आपको डेल्टा बढ़ता हुआ लगेगा। तो जब आप ग्राफ बनाएँगे तो आपको ग्राफ कुछ इस तरीके का मिलेगा। ये जो एक्सपेरिमेंट है ये लैब में ही पॉसिबल होता है और आप जब I one और डेल्टा की अलग अलग वैल्यूज टेबुलेट करेंगे, उनको एक टेबल की फॉर्म में रखेंगे और बाद में जब ग्राफ बनाएँगे तो आपको ऐसा ही ग्राफ देखने को मिलेगा। तो अब हम अपने जो मेन पॉइंट है इस टॉपिक को पढ़ने का उसके ऊपर आ जाते हैं और इस ग्राफ को हम जो है डिस्कस करते हैं थोड़ा सा डीप में जाकर के। तो आप ये देखिएगा कि जब आपका ये एंगल ऑफ डेविएशन डिक्रीज करते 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 यहां आ गया, तो हम ये कह सकते हैं कि इस पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग जो ये वैल्यू है ये, ये मिनिमम वैल्यू है किसकी, एंगल ऑफ डेविएशन की। क्यों? क्योंकि इसके बाद तो अगर आप फिर से इस ग्राफ पे देखेंगे तो उसकी वैल्यू क्या करती जा रही है, इंक्रीज होती जा रही है। तो ये जो मिनिमम वैल्यू है एंगल ऑफ डेविएशन की, इसके लिए मैंने यहां पर लिख दिया है डेल्टा एम। डेल्टा एम का मतलब आप समझ गए होंगे, मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपके एंगल ऑफ इंसिडेंस के चेंज होने से आप देख सकते हैं एंगल ऑफ डेविएशन भी चेंज हो रहा है। तो चेंज होते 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 उसने एक मिनिमम वैल्यू ली और फिर वो बढ़ने लग गया। तो जो मिनिमम वैल्यू डेल्टा ने ली है ग्राफ के अकॉर्डिंग आप निकाल सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि ग्राफ आपका इस तरह आया है, तो जो सबसे नीचे वाला पॉइंट है तो उससे आप यहां परपेंडिकुलर डाल दीजिए, तो इस एक्सिस पर जो आपने मार्किंग बना रखी है तो उस हिसाब से आप पता कर सकते हैं कि यहां से लेकर के यहां तक डेल्टा एम की वैल्यू जो है वो कितनी होगी। तो जैसे ही आप डेल्टा एम को मेजर कर लेंगे तो आप ये कहेंगे कि we have measured minimum angle of deviation. और मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन में हमारा इतना इंटरेस्ट क्यों है? क्योंकि जब एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम होता है तो वहां पर दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, और वो क्या होती हैं कि I one और आई टू बराबर हो जाते हैं, यानी कि आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस और जो एंगल ऑफ एमरजेंस है वो दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होगी यहां पर, और वो क्या कि आर वन are to भी बराबर हो जाएंगे, यानी कि ये वाला जो आर वन है, ये वाला जो are to है, ये दोनों बराबर हो जाएंगे। और आप क्या बोल सकते हैं कि क्यू पॉइंट का एंगल ऑफ refraction और आर पॉइंट का एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये दोनों भी क्या हो जाएंगे, बराबर। और ऐसा होने से क्या होगा ये हम आगे देखेंगे और ये भी देखेंगे कि ये होता क्यों है। तो अभी तो सबसे पहले चीज क्या थी कि मान लीजिए कोई आपसे ये पूछे कि भाई आप ये एंगल ऑफ इंसिडेंस और डेल्टा एंगल ऑफ डेविएशन में ग्राफ प्लॉट कर क्यों रहे हैं, तो हमारा आंसर होगा कि हम एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन निकालना चाहते हैं। फिर क्वेश्चन होगा कि एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन निकालना क्यों चाहते हो, ऐसा क्या खास है उसमें। तो हम ये कहेंगे कि एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन की स्थिति जब आती है, यानी कि किसी न किसी एंगल ऑफ इंसिडेंस पर आपका डेल्टा मिनिमम होगा, तो हम उसको बोलेंगे मिनिमम डेविएशन कंडीशन। तो उस कंडीशन पर क्या होता है, I one I to और आर वन are to आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। अब हम ये देखते हैं कि ये कैसे बराबर हो जाते हैं। और मैंने आपसे एक और चीज कही थी कि जब ये ऐसा हो जाएगा, यानी कि I one I to के बराबर हो जाएगा और आर वन are to के बराबर हो जाएगा, यानी कि आपका मिनिमम डेविएशन की कंडीशन आ चुकी है, तो उस वक्त ये क्यू आर लाइन इस बी सी लाइन के क्या हो जाएगी, पैरेलल भी हो जाएगी। जब तक ये कंडीशन नहीं आएगी तब तक तो ये थोड़ा सा ऊपर या थोड़ा सा नीचे हो सकती है, यानी कि क्यू आर बी सी के पैरेलल नहीं होगी। लेकिन जैसे ही मिनिमम डेविएशन की कंडीशन आ जाएगी और I one I to के बराबर हो जाएगा, आर वन are to के बराबर हो जाएगा, तो आपकी क्यू आर लाइन जो है वो एग्जैक्टली बी सी के क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। ये आप मैथमेटिक्स से अंदाजा लगा सकते हैं। ठीक है, तो अब हम चलते हैं कि क्यों हम ये कह रहे हैं कि मिनिमम डेविएशन की कंडीशन में ये होगा। तो अब हम देखते हैं उसको कि ये जो है राज है क्या। तो थोड़ा सा इस पेज को मैं एक मिनट इस तरह से रख लेता हूं कि आपको क्लियर नजर आ जाए। हाँ ठीक है, तो देखिए आपने ये जो डेल्टा की वैल्यू है, जो कि बेसिकली इक्वेशन चार से ही मैंने ली है, इस वैल्यू को आप एग्जैक्टली यहां लिख दीजिए। और फिर मैंने क्या किया, ये जो, अच्छा मैं एक काम और कर रहा हूं यहां पर, ये एंगल का जो सिंबल है वो नहीं लगा रहा, वो अंडरस्टूड है कि I one I two A delta ये सारे क्या हैं, एंगल ही हैं। तो देखो I one को क्या लिखा मैंने, I one का रूट और उसका स्क्वायर, आप समझ गए होंगे क्योंकि स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा तो बेसिकली I one ही बचेगा, तो ऊपर वाली चीज यूं की यूं है। जस्ट मैंने रूट लिया पहले और बाद में उसका स्क्वायर कर दिया। यही काम मैंने आई टू के साथ किया, तो I one plus I two minus A को मैंने कुछ इस तरीके से लिख लिया, जो कि कोई भी चेंज नहीं है और मैथमेटिक्स मुझे ऐसा करने के लिए अलाउ करता है।
उसके बाद मैंने क्या किया, इक्वेशन में आप जानते हैं हम कोई भी चीज जोड़ सकते हैं कभी भी और कोई भी चीज घटा सकते हैं, बस ये है कि इक्वेशन पर फर्क नहीं पड़ना चाहिए। तो अब देखो इन दोनों को तो मैंने यहां रखा, उसके बाद two root I one I two इसमें से घटा भी दिया और इसके अंदर जोड़ भी दिया, और ये माइनस ए का माइनस ए है, आप जानते हैं कोई फर्क इससे नहीं पड़ेगा क्योंकि जो चीज जुड़ी है वही घट गई, इसका मतलब इक्वेशन क्या रही है, अनचेंज्ड रही है। तो आप ये देखिए ऊपर वाली इक्वेशन को बेसिकली मैंने इस तरीके से जो है एक अलग फॉर्म के अंदर लिख लिया। और अब मैं क्या करता हूं, पहला, दूसरा और तीसरा इनका यूज करके एक फॉर्मूला बना दूंगा। आपको याद आ गया होगा A square plus B square minus two A B जो होता है वो ए माइनस बी का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो आप ये देखिएगा कि मैंने माइनस वाली चीज को इनके साथ रखा, इसीलिए root I one minus root I two इसका स्क्वायर हो गया और ये चीज यहां आ गई, माइनस ए आपका यहां आ गया। तो इक्वेशन में कोई भी चेंज नहीं है, सिर्फ हम जो है थोड़ा सा मैथमेटिक्स जो हमें फ्रीडम देता है उसका यूज करते हुए हम इक्वेशन के साथ क्या कर रहे हैं, एक खेल कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिएगा, तो आप इसको करके भी देख सकते हैं कि अगर मैं इसको ए मान लूं तो ए का स्क्वायर फिर प्लस बी का स्क्वायर और माइनस में two into A into B, same आपकी चीज रहेगी, कोई इसमें फर्क नहीं आएगा। तो देखो ये वाली चीज ऐसे लिख दी और इन दोनों को मैंने क्या रख दिया, इकट्ठा रख दिया। तो डेल्टा की वैल्यू जो कि बेसिकली इतनी थी, वो डेल्टा की वैल्यू बेसिकली इतनी आ गई मेरे पास। अब आप एक चीज ध्यान से देखिएगा, अगर मैं चाहूं कि डेल्टा मिनिमम हो जाए, डेल्टा कैसा हो जाए, मिनिमम हो जाए, तो नेचुरली आप ये देखो अगर मैं रूट आई वन को रूट आई टू के बराबर पुट कर दूं तो ये वाली टर्म तो जीरो हो जाएगी और इसका स्क्वायर भी कितना हो जाएगा, जीरो। तो इस चीज के अंदर बेसिकली जीरो यहां जुड़ेगा। ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। देखिए एक बार फिर से मैं आपको बताता हूं कि डेल्टा की वैल्यू है दिस प्लस दिस, ये आपको बात समझ में आ गई होगी। तो आप खुद एक बात सोचिएगा कि <clears throat> इस चीज के अंदर बेसिकली इस पे ध्यान दो आप कि इस चीज के अंदर प्लस हो रही है कोई ना कोई चीज, और अगर प्लस हो रही है तो वो चीज, अ, आप ये मान के चलिए कि बढ़ेगी तो सही, मतलब मान लो कि इसकी वैल्यू 10 है और 10 के अंदर आप ये 5 जोड़ दें तो 15 ही तो बनेगा। लेकिन अगर मैं ये कर दूं कि रूट आई वन को रूट आई टू के बराबर पुट कर दूं तो नेचुरली ये चीज खत्म हो जाएगी। तो आप ये देखिएगा कि 10 के अंदर कुछ जुड़ेगा नहीं तो डेल्टा कितना होगा आपका, मिनिमम ही तो होगा। तो इसीलिए इस इक्वेशन का यूज करते हुए अगर आप ये चाहें कि डेल्टा मिनिमम से मिनिमम हो तो वो तो तभी पॉसिबल हो सकता है कब, जब रूट आई वन और रूट आई टू बराबर हो जाएं, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो सेम चीज में से सेम चीज घट जाएगी, तो जीरो का स्क्वायर भी जीरो होगा और इस चीज के अंदर जीरो जुड़ेगा, और जीरो जुड़ने का मतलब क्या है कि कोई खास फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि जो चीज पहले थी वही आपकी यूं की यूं रही। क्योंकि हम ये देखना चाहते हैं कि डेल्टा मिनिमम से मिनिमम कब होगा। तो अगर हम चाहते हैं कि डेल्टा मिनिमम से मिनिमम हो तो रूट आई वन को रूट आई टू के बराबर होना पड़ेगा, और अगर आप स्क्वायर करेंगे दोनों तरफ तो इसका मतलब है I one को किसके बराबर होना पड़ेगा, आई टू के बराबर होना पड़ेगा। तो इसका मतलब है कि डेल्टा मिनिमम होगा कब, जब आपके I one और आई टू क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि यदि I one और आई टू अगर बराबर हो गए तो उस केस में इस फैक्टर की वैल्यू जीरो हो जाएगी और इस चीज के अंदर सिर्फ जीरो ही जुड़ेगा। इसका मतलब है कि हमारा जो डेल्टा है वो अब कैसा हो चुका है, मिनिमम हो चुका है। और एक चीज और आप यहां देखिएगा, तो आपने देखा कि डेल्टा मिनिमम जब आप करना चाह रहे हैं तो उसकी कंडीशन क्या आई कि I one को किसके बराबर होना पड़ेगा, आई टू के बराबर होना पड़ेगा। फिर ये आर वन और are to कैसे बराबर हो गई, देखिए जो इक्वेशन नंबर पांच और छह है, अगर मैं आपको थोड़ा सा पीछे यहां पर लेकर के चलूं, ये देखिए ये जो आपकी इक्वेशन नंबर पांच और छह है, बाकी चीजों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है, यहां ध्यान दें। इक्वेशन नंबर पांच आप ये देखिएगा और इक्वेशन नंबर छह आप ये देखिएगा। अगर आप दोनों को डिवाइड कर दें तो I one by I two किसके बराबर हो जाएगा, R one by R two के, क्योंकि म्यू तो कैंसिल हो जाएगा, और क्योंकि आपका I one और आई टू बराबर हो चुके हैं, इसका मतलब आर वन और are to भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो यहां से आप ये देख सकते हैं कि जैसे ही I one और आई टू बराबर हुए तो आर वन और are to भी क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे। तो इसीलिए मैं यहां आपसे बोल रहा था कि मिनिमम डेविएशन की जो कंडीशन है वो तब आएगी जब I one और आई टू बराबर हो जाएंगे। तो ऐसा होने से डेल्टा मिनिमम हो जाएगा, क्योंकि इस चीज के अंदर बेसिकली जीरो जुड़ रहा है, और ऐसा अगर हो गया तो डेल्टा मिनिमम होगा, और ऐसा होने से आर वन और are to भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर के ये सारा मैथमेटिक्स मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। तो एक बार फिर से देखिएगा कि इस ग्राफ से हमने निकाल लिया क्या, डेल्टा मिनिमम, यानी कि मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन। और वो क्यों निकाला, क्योंकि मिनिमम डेविएशन अगर आप कह रहे हैं कि हुआ है हमारे prism के केस में, तो इसका मतलब है कि डेल्टा को मिनिमम होने के लिए इस कंडीशन की जरूरत पड़ेगी कि I one I to बराबर हो जाएंगे और आर वन are to भी बराबर हो जाएंगे। और इसका मतलब है कि आपका जो ये लाइन थी, जो कि बेसिकली आप पिछली स्लाइड में जाकर के देख सकते हैं, ये वाली जो क्यू आर लाइन है वो बी सी के क्या हो जाएगी, बिल्कुल पैरेलल हो जाएगी। तो अब इस चीज का जो यूज है वो कहां हम prism formula को निकालने के लिए करेंगे, अब हम इसकी तरफ चलते हैं। तो एक बार फिर से देखिएगा, कि आपने बार बार एंगल ऑफ इंसिडेंस को चेंज करके बार बार चेंज होते हुए डेल्टा की वैल्यू को टेबुलेट किया, उससे ग्राफ बनाया और मिनिमम डेविएशन कंडीशन में आपने जब डेल्टा एम निकाल लिया, मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन, तो उस केस में क्या हुआ, I one I to आपस में बराबर हो जाएंगे और आर वन are to भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर। और ये जो मैथमेटिक्स है ये इसी चीज को थोड़ा सा आप मतलब समझिए कि आपको समझने में हेल्प करता है कि क्यों I one और आई टू बराबर होने से आपका जो डेल्टा है वो मिनिमम होगा। देखिए I one और आई टू बराबर होने से डेल्टा मिनिमम इसलिए होगा क्योंकि अगर यहां पर I one I to बराबर हो जाएंगे तो ये फैक्टर हो जाएगा जीरो, और जीरो जब किसी चीज के अंदर जुड़ेगी तो वो आप कह सकते हैं कि मिनिमम वैल्यू है। क्योंकि देखो इसमें अगर आप जीरो जोड़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें आप अगर एक जोड़ें, दो जोड़ें, तीन जोड़ें, तब तो वैल्यू बढ़ ही रही है ना डेल्टा की, लेकिन हमें बढ़ानी नहीं है, हमें तो मिनिमम वैल्यू देखनी है, तो वो तो तभी पॉसिबल है जब I one और आई टू आपस में बराबर हो जाएं। तो I one I to बराबर होंगे तो डेल्टा मिनिमम होगा और ये कंडीशन भी सेटिस्फाई होगी कि आर वन किसके बराबर होगा, are to के बराबर होगा। तो यहां आप देखिए इक्वेशन चार मैंने जो लिखी है यहां पर वो पीछे से ही उठा करके लिखी है। और अब आप जानते हैं कि अगर मैं यहां पर डेल्टा की जगह डेल्टा एम लिख दूं, यानी कि मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन लिख दूं, तो आप जानते हैं यहां I one और आई टू दोनों को क्या होना पड़ेगा, बराबर होना पड़ेगा, क्योंकि जब दोनों बराबर होंगे तभी डेविएशन क्या होगा, मिनिमम। तो मैंने क्या किया, मान लिया कि I one और आई टू दोनों ही किसके बराबर हैं, आई के, क्योंकि दोनों इक्वल हैं, तो मैंने वो इक्वल वैल्यू इनकी कितनी मान ली, आई। तो सुनिए, अगर मैं यहां आई रखूं, यहां आई रखूं, तो I plus I two I, ये बात आपको समझ में आ गई। तो टू आई आपका किसके बराबर हो जाएगा, ए प्लस डेल्टा एम के। ये गलती मत कीजिएगा, जब आप यहां टू आई लिखेंगे तो यहां डेल्टा की जगह डेल्टा एम लिखना जरूरी है, क्योंकि दोनों ये जो एंगल हैं ये तभी बराबर होंगे जब डेविएशन क्या हो चुका होगा, मिनिमम हो चुका होगा। ठीक है, तो I plus I is equal to A plus delta M, ठीक है, इस लाइन से आपने ऐसा लिख लिया और आई की वैल्यू आपने यहां से निकाल ली, एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है उसकी वैल्यू आपने यहां से निकाल ली A plus delta M by two, यानी कि एंगल ऑफ prism के अंदर आप जोड़िए मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन और उनके जोड़ को डिवाइड कर दीजिए दो से, तो आपको आई की वैल्यू मिल जाएगी। उसके बाद ये जो इक्वेशन तीन हमने पीछे डिराइव की थी कि A is equal to angle R one plus angle R two, तो इसमें भी हम देखेंगे कि क्या हो सकता है, क्योंकि I one I to जब बराबर होते हैं तो आर वन are to भी तो बराबर होते हैं। तो मान लीजिए कि R one is equal to R two is equal to R, तो आर प्लस आर किसके बराबर हो जाएगा, टू are, और टू are अगर ए के बराबर है तो आर किसके बराबर आ जाएगा आपका, ए बाई टू के बराबर।
तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। बेसिकली आप, क्योंकि आई की जगह आपका दिल करे तो आई टू लिखिए, I one लिखिए, और यहां इस आर की जगह आपका दिल करे तो are to लिखिए या फिर आर वन लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने क्योंकि आर वन are to को भी आर के बराबर माना था तो R is equal to A by two लिख दिया, और I one I to को मैंने आई के बराबर माना था इसलिए मैंने आई को इसके बराबर लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम लगाएंगे स्नेल्स लॉ। और स्नेल्स लॉ कहां लगाएंगे, एक बार मैं आपको थोड़ा सा पीछे लेकर के चलता हूं, यहां दिखा देता हूं। देखो, मान लो कि आपने इस I one को बोल दिया आई, इस I one को आपने बोल दिया आई, क्योंकि आप जब I one I to दोनों बराबर हैं तो आपने दोनों को आई के बराबर माना था, और जब आर वन are to दोनों बराबर थे तो आपने दोनों को किसके बराबर माना था, आर के बराबर। तो अब आप ऐसा सोचिए कि I one की जगह आई है और आर वन की जगह आर है, तो पॉइंट क्यू पर आप स्नेल्स लॉ लगा दीजिए। तो स्नेल्स लॉ आप कैसे लगाएंगे, म्यू वन को मल्टीप्लाई करेंगे साइन आई के साथ और म्यू टू को मल्टीप्लाई करेंगे साइन are के साथ, और दोनों को आप बराबर पुट कर देंगे, और उसके बाद जब आप सोल्व करेंगे उसको तो आपके पास कुछ ऐसा आ जाएगा। ठीक है, तो वो जो mu two by mu one आता था उसको मैंने म्यू लिख लिया है। आप ये कर सकते हैं बड़े आराम से, आसान मैथमेटिक्स है। तो मेरे पास आया क्या, mu is equal to sine I one by sine R one, और क्योंकि I one आई के बराबर है, आर वन आर के बराबर है, इसलिए मैंने ये लिख दिया। और उसके बाद आप देखिए आई की वैल्यू आप ऊपर से ये उठा करके यहां लिख दीजिए, तो साइन आई की जगह क्या आ गया, sine A plus delta M by two आ गया, और नीचे जो साइन are है तो आर की वैल्यू है ए बाई टू, तो आप यहां लिख दीजिए। तो ये आप कह सकते हैं कि हमने क्या डिराइव कर लिया, prism formula. और ये म्यू आप जानते हैं ये क्या है, ये म्यू है बेसिकली आपका mu two by mu one, यानी कि relative refractive index of the denser medium with respect to rarer medium. और ये म्यू वन क्या था, ये था आपके prism के चारों तरफ जो मीडियम प्रेजेंट है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जो कि जनरली एयर होता है। और म्यू टू क्या था, prism जिस मटेरियल का बना हुआ होता है उस मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जो कि जनरली क्या होता है, ग्लास ही होता है। इसीलिए mu two by mu one को ही मैंने क्या लिखा, म्यू। तो आप ये कह सकते हैं कि mu two by mu one जो कि म्यू के बराबर है वो है basically relative refractive index of the denser medium with respect to rarer medium. तो कुल मिलाकर के सिंपल लैंग्वेज में हम इसको prism का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि prism ही डेंसर है और इसके चारों तरफ कौन है, रेयरर मीडियम है। तो बेसिकली इसको आप समझ सकते हैं prism का ही क्या, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स।
तो अगर आपको ए मालूम हो, ए, ठीक है, ये ए है बेसिकली, जो कि जनरली हमारी लैब में आप देखिएगा इक्विलेटरल ट्रायंगल टाइप के prism होते हैं, जो कि जनरली ए हमें 60 ही मिलता है, ठीक है। तो यहां भी 60 रख दीजिए, यहां भी 60 रख दीजिए, और डेल्टा एम को आपको फाइंड करने के लिए वो पिछला एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा जो मैंने आपको ग्राफ में बताया था। तो यदि आपके पास ए है और डेल्टा एम है, उनकी वैल्यू यहां रखिए, उनके साइन कैलकुलेट कीजिए, रेशो कैलकुलेट कीजिए, उससे आप क्या निकाल सकते हैं, आपका prism जिस मटेरियल का बना हुआ है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप निकाल सकते हैं। और इसीलिए क्योंकि इस फॉर्मूले से क्या निकलता है, prism का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसीलिए इसको बोला जाता है prism formula. तो ये जो पीछे से लेकर के अब तक हमने बहुत सारा मैथमेटिक्स किया, ग्राफ वगैरह देखी, ग्राफ वगैरह देखे, तो ये इसीलिए किया ताकि हम कहां आ सकें, prism फॉर्मूले के ऊपर आ सकें।